जानिए सांप से जुड़े कुछ सगुन और अपशगुन के बारे में। विज्ञान और आधुनिकता के इस दौर में समाज काफ़ी आगे निकल चुका है, लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी भी होती हैं जिनको हर कोई गुड लक और बैड लक के तौर पर देखते हैं। हालांकि इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, यह केवल एक ज्योतिष मत है। धर्म में आस्था रखने वाले ज़्यादातर लोग सगुन और अपशगुन में विश्वास करते हैं। आज हम आपको बता रहे हैं सांप से जुड़े कुछ सगुन और अपशगुन के बारे में। आइए जानते हैं इस तरह सांप दिख जाए तो क्या है फायदे। सगुन शास्त्र के अनुसार अगर आपको शिवलिंग पर सांप लिपटा हुआ दिखाई दे रहा है तो उसे शुभ माना जाता है। ऐसा होने पर व्यक्ति को भगवान शिव की कृपा प्राप्त है। वहीं मरा हुआ सांप देखना बहुत अशुभ माना जाता है। अगर आपको कोई इस तरह सांप दिख जाए तो भगवान शिव से क्षमा याचना करें और शिवलिंग पर कच्चा दूध और जल चढ़ाएं। अगर किसी गरीब व्यक्ति को सांप पेड़ से उतरता दिखाई दे तो यह शुभ होता है। यह बताता है कि आने वाले समय में पैसों की प्राप्ति होने वाली है। वहीं अगर अमीर आदमी को पेड़ से नीचे सांप उतरता हुआ दिखाई दे तो इसका मतलब है कि उसको धन की हानि होने वाली है। अगर आप किसी जरूरी कार्य से बाहर जा रहे हो, रास्ते में सांप राइट हैंड साइड की ओर रास्ता काट दे तो यह काफी शुभ माना जाता है। शगुन शास्त्र के अनुसार ऐसा होने पर कार्य में सफलता मिलने की संभावना बढ़ जाती है। वहीं अगर लेफ्ट हैंड साइड रास्ता काट दे तो आपको सावधान होकर आगे बढ़ना चाहिए और सही कार्य करना चाहिए, क्योंकि ऐसे असफलता के योग बनते हैं। सांप अनेकों प्रजातियों और रंग के होते हैं। अगर कोई व्यक्ति सफ़ेद सांप देख लेता है तो यह बहुत शुभ शकुन माना जाता है। सफ़ेद सांप देखना धन लाभ का सूचक माना जाता है। साथ ही आपको सभी बिगड़े कार्य बनने लगेंगे। हालांकि सफ़ेद सांप अचानक मिलना बहुत दुर्लभ होता है। सांप को पेड़ पर चढ़ना देखना बहुत शुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके साथ अच्छा होने वाला है। मान्यता है कि इस तरह सांप को देखने से धन की समस्या दूर हो जाती है। शगुन शास्त्र के अनुसार जमीन खोदते समय आपको सांप या फिर सांप का जोड़ा दिखाई दे तो जमीन आपके लिए बहुत शुभ होती है। आप किसी भी तरह यह जमीन खरीद लें, क्योंकि ऐसी जमीन आपके लिए लाभकारी साबित हो सकती है। ऐसी जमीन पर बने घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है।